अपने आप पर यकीन कीजिए, अपनी क्षमताओं को पहचानिए और लगे रहिए अपने कार्य के प्रति, यकीनन आपको सफलता मिलेगी। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh. स्वागत करता हूं आप तमाम साथियों का grade 1st hindi हेतु जो हमने एक नया टॉपिक प्रारंभ किया है, जनसंचार माध्यम और लेखन वाला, उसकी एक क्लास कल हमने अपलोड कर दी थी, जिसके अंदर सामान्य परिचय वगैरह कहाँ से क्या कुछ है जो सवाल पूछे जा सकते हैं, संचारक क्या है, संदेश क्या है, चैनल या माध्यम क्या है, फीडबैक वगैरह क्या है, शोर या नॉइज क्या है, वो सारी की सारी चीज़ें जहाँ से सवाल बन सकते हो वो सारी की सारी चीज़ें मैंने कल आपको बताई थी। आज ये क्लास है दूसरी, इसके अंदर हम संचार के प्रकार वगैरह और आगे संचार की जो विशेषताएं क्या-क्या है वो सारी की सारी चीज़ें हैं जो देखेंगे और एक एक चीज़ को मैं आपको बहुत अच्छे से समझाता चलूँगा, यहाँ से कैसे क्या सवाल है जो पूछे जाएंगे। बस आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, अभी शेयर कर दो सभी दोस्तों के साथ में ताकि वो भी जुड़कर इसका लाभ ले सके। और पहली बार देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लेना। टेलीग्राम चैनल का आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Kavi Aadi Ganesh हिंदी नाम से टेलीग्राम चैनल है जिस पर सात हज़ार दो सौ से अधिक लोग जुड़े हुए हो सकता है जब आप देखो तो सात हज़ार तीन सौ भी है जो लोग हो जाएं। ठीक है, प्रारंभ करते हैं संचार के प्रकारों। हम्म, सवाल बन गया, पहला सवाल यहीं से बन जाएगा, निम्न में से संचार का प्रकार नहीं है। निम्न में संचार का प्रकार नहीं है। तीन दे दिया ये और एक और कोई दे दिया ऐसे ही उटपटांग, तो वहाँ वहाँ पर चौथा विकल्प आपका हो जाएगा। संचार के प्रकारों में बा-, बात करूं तो सीधा सीधा संचार के प्रकारों को मैं एक बार बता देता हूं, फिर एक एक को मैं आपको एक्सप्लेन यहाँ पर करता चलूंगा। पहला होता है सांकेतिक संचार या फिर अमौखिक संचार। ये जो मैटर है एनसीईआरटी की बुक और कुछ अन्य पुस्तकों के सहारा लेकर आपके लिए बहुत अच्छे से कंटेंट तैयार कर रहा हूं मैं। सांकेतिक संचार या फिर अमौखिक संचार हो जाएगा। दूसरा यहाँ पर हो जाएगा मौखिक संचार। तीसरा हो जाएगा अंतः व्यक्तिक संचार और चौथा हो जाएगा आपके अंतर्वैयक्तिक संचार। पांचवा समूह संचार, छठा जनसंचार या फिर मास कम्युनिकेशन। ये प्रमुख रूप से संचार के प्रकार है जो हो सकते हैं। ठीक है, अब एक एक को हम समझते हैं। यहाँ पर पहला देखिए, पहला है सांकेतिक संचार या फिर अमौखिक संचार। जैसे कि आप अपने मित्र को इशारे से बुलाते हैं कभी कि यार इधर आना, इशारे से, तो जाहिर है कि ये जो इशारा भी क्या है एक तरीके से संचार, और ये क्या हो जाएगा एक सांकेतिक संचार। संकेतों के माध्यम से आपके मन में जो चीज़ चल रही है वो अगले तक व्यक्त हो जाती है और अगला उसको समझ जाता है संकेतों के जरिए, तो वो क्या हो जाएगा सांकेतिक संचार है जो हो जाएगा। या यूं कहें हम कि जब हम बड़ों से, बड़ों को सम्मान करते हैं, प्रणाम करते हैं, हाथ जोड़ते हैं, तो वो भी क्या हो जाएगा एक तरीके से सांकेतिक संचार है जो हो जाएगा। बिना बोले ही आप अपनी अभिव्यक्ति है जो कर देते हैं, वो सांकेतिक संचार के अंदर या अमौखिक संचार के अंतर्गत है जो आएगा साहब। देखिए आगे हम बात करें मौखिक संचार की। मौखिक संचार की तो मौखिक संचार में आप कुछ भी बोलते हैं, कोई भी कुछ चीज़ चाहिए तो बोल दिया, या फिर आप जैसे नमस्ते भी कर रहे हो किसी को तो हाथ जोड़कर नमस्ते कर रहे हो, वो तो यहाँ क्या हो जाएगा, सांकेतिक संचार में भी हो जाएगा और अमौखिक में भी हो जाएगा। लेकिन आप हाथ जोड़ते हुए साथ साथ में क्या कर रहे हो, प्रणाम का नमस्कार का इशारा तो करो, लेकिन बोल भी रहे हो कि नमस्कार सर, प्रणाम गुरुजी, प्रणाम भैया, प्रणाम वगैरह, तो आप बोल भी रहे हो और संकेत भी कर रहे हो। वहाँ पर क्या हो जाएगा, सांकेतिक संचार भी हो जाएगा आपके और मौखिक संचार भी जो हो जाएगा। ठीक है, तो क्या जब हम बड़ों से बड़ों को सम्मान से प्रणाम करते हैं तो उसमें क्या हो जाएगा, मौखिक संचार के साथ साथ दोनों हथेलियाँ जोड़ेंगे और प्रणाम का इशारा करेंगे, तो इस तरीके से साथ ही साथ मौखिक और अमौखिक, या यूँ कहें कि <coughs> मौखिक और सांकेतिक संचार दोनों चीज़ें जो यहाँ पर हो जाएगी। तो ये इस प्रकार का उदाहरण देकर भी सवाल है जो पूछा जा सकता है। ठीक है, और मौखिक, माफ़ कीजिए, अमौखिक संचार के कई कई तरीकों से व्यक्त की जा सकती है। खुशी से भी, दुख से भी, प्रेम से भी, डर से भी। आपके चेहरे पर खुशी है तो एक तरीके से अमौखिक संचार हो रहा है, सांकेतिक संचार हो रहा है। समझ गए बात। और उदास है, उदास हो आप, चेहरे से लग रहा है, कोई प्रेम की भावना प्रकट करना चाहते हो तो वो सांकेतिक तरीके से, अमौखिक तरीके से भी व्यक्त है जो हो सकती है। ठीक है, तीसरा जो आता है अपने, दो हो गए, तीसरा आता है अंतःव्यक्तिक संचार। कल की कक्षा में मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया था, लेकिन और बता देता हूं। तो इस संचार प्रक्रिया में क्या होता है, संचारक और प्राप्तकर्ता एक ही व्यक्ति होता है। अंतःव्यक्तिक संचार में क्या होता है, संचारक और प्राप्तकर्ता, प्राप्तकर्ता एक ही व्यक्ति होते हैं दोनों। क्या होते हैं, एक ही व्यक्ति होते हैं, संचारक और प्राप्तकर्ता। वो होता है <coughs> अंतःव्यक्तिक, अंदर ही अंदर। और ये संचार का सबसे बुनियादी रूप है। इसे क्या कहा जाता है, अंतःव्यक्तिक या इंट्रापर्सनल संचार भी है जो कहा जाता है। इसका ध्यान में रखना, ये नाम भी परीक्षा में पूछा जा सकता है, अंतःव्यक्तिक संचार न देकर इंट्रा इंट्रापर्सनल, इंट्रापर्सनल अंतःव्यक्तिक संचार। समझ गए बात को। ये संचार का सबसे बुनियादी रूप होता है और इसमें संचारक और प्राप्तकर्ता एक ही व्यक्ति होता है। जैसे कि मैंने कल भी उदाहरण दिया था, जब हम पूजा करते हैं, इबादत करते हैं, प्रार्थना करते हैं, तो उस वक्त ध्यान में होते हैं, तो वह भी एक अंतःव्यक्तिक संचार का उदाहरण कि हम पूजा करें तो अंदर ही अंदर है जो स्मरण कर रहे हैं, संचारक भी हम हैं और प्राप्तकर्ता भी हम ही हैं। तो किसी भी संचार की शुरुआत है जो यहीं से होती है। ये भी विशेष दो तौर से आप ध्यान में रखिएगा, किसी भी संचार की शुरुआत अंतःवैयक्तिक इस माध्यम से ही है जो होती है साहब। पहले हम सोचते हैं, फिर किसी और से जो संवाद करते हैं। तो आगे बात, ये सवाल भी जो पूछा जा सकता है, किसी भी संचार प्रक्रिया की शुरुआत कहाँ से होती है? अंतर्व्यक्तिक संचार के माध्यम से चीज़ है जो चलती है। पहले सोचते हैं खुद, फिर किसी और से संवाद करते हैं। यानी कि स्पष्ट हो गया कि किसी विषय या फिर मुद्दे पर सोच विचार करना या फिर विचार मंथन भी संचार का क्या है, एक तरीके से रूप कह सकते हैं। अगला देखिए, अगला जो प्रकार आता है संचार का वो आता है अंतर्वैयक्तिक संचार। अंतर्वैयक्तिक संचार यानी कि जब दो व्यक्ति आपस में और आमने सामने संचार करते हैं तो इसे अंतर्वैयक्तिक संचार या फिर इंटरपर्सनल संचार है जो कहा जाता है। दूसरा नाम क्या हो जाएगा? इंटरपर्सनल। तो अंतःवैयक्तिक संचार क्या हो जाएगा? इंट्रापर्सनल, और अंतर्वैयक्तिक हो जाएगा इंटरपर्सनल। समझ गए बात को? इंटरपर्सनल क्या हो जाएगा या अंतर्व्यक्तिक क्या हो जाएगा? दो व्यक्ति, दो व्यक्ति, और अंतःव्यक्तिक में केवल एक ही व्यक्ति होता है, एक ही चीज, एक ही जन होता है। तो दो व्यक्तियों के बीच में आपस में आमने सामने जो संचार होता है इसे क्या कहा जाता है? अंतर्वैयक्तिक संचार जो कहा जाता है या फिर इंटरपर्सनल संचार। इस संचार में फीडबैक तत्काल प्राप्त होता है। दो लोगों के बीच में बात हो रही है आमने सामने, समझ गए बात, अंतर्व्यक्तिक। तो मैं किसी को बोल रहा हूँ पेन देना, तो वो अगला पेन देगा या नहीं देगा वो तुरंत है फीडबैक है जो तुरंत आपको प्रतिपुष्टि है जो मिल जाएगी। तो फीडबैक तत्काल प्राप्त होता है अंतर्वैयक्तिक में। तो अंतर्वैयक्तिक संचार की मदद से ही हम आपसी संबंध जो विकसित करते हैं। किसी से मेल जोल बढ़ाना, कुछ भी चीज़ हो, लेकिन अंतर्वैयक्तिक संचार के माध्यम से आपसी संबंध है जो विकसित होते हैं और आगे है जो बढ़ते हैं और अपनी जो रोज़मर्रा की दैनिक जीवन की ज़रूरतें पूरी करते हैं। सब्जी वाले के पास में जाते हो, या तो इशारों से बताओगे ये, या फिर बोल के बताओगे, अच्छे से बिहेव करोगे तो आपके संबंध भी विकसित होंगे और आप जो चीज़ प्राप्त करना चाहो वो भी आपको मिल जाएगी। तो ये भी संचार क्या हो जाएगा? अंतर्वैयक्तिक हो जाएगा। समझ गए बात को? और संचार का जो ये रूप है ये पारिवारिक और सामाजिक रिश्तों को बुनि-, रिश्तों की बुनियाद है। तो ये सवाल भी आपसे पूछा जा सकता है, बिल्कुल बेसिक सवाल है, लेकिन सवाल आपसे ये पूछ लिया कि पारिवारिक और सामाजिक रिश्तों की बुनियाद निम्न में से कौन सा संचार है? तो यहाँ पर हो जाएगा अंतर्वैयक्तिक संचार। ये जो रूप है ये विशेष तौर से प्रमुखतया पारिवारिक और सामाजिक रिश्तों की बुनियाद है। अपना जो व्यक्तिगत जीवन है इसमें सफलता के लिए भी हम, हमारा अंतर्व्यक्तिक संचार का कौशल उन्नत होना चाहिए, प्रभावी होना चाहिए, और इस कौशल की ज़रूरत हमें जगह जगह जो पड़ती रहती है। नौकरी और दाखिले के लिए भी जो इंटरव्यू होता है वहाँ पर भी इस कौशल की परख होती है। ठीक है, अगला जो संचार का प्रकार है वो हो जाएगा समूह संचार। समूह संचार, इसमें क्या होता है कि एक समूह आपस में विचार विमर्श या चर्चा करता है। समूह आपस में विचार विमर्श या क्या करता है, आपस में चर्चा करता है, ग्रुप में करता है, समूह में। तो ये विचार विमर्श का एक तरीका होगा। जैसे कि हम माने आपकी जो कक्षा है, किसी कक्षा के अंदर बैठते हो, कोचिंग में जाते हो, या कोई स्कूली बच्चा जो है, जो आपकी कक्षा का जो समूह है, संचार का एक तरीके से क्या अच्छा उदाहरण है, समूह संचार का। आपकी कक्षा, तो ये भी पूछा जा सकता है क्लास के बारे में, तो समूह संचार का एक अच्छा उदाहरण है, तो वहाँ पर अलग अलग उदाहरण दे देंगे, तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, कक्षा या कोई है जो क्लास, ठीक है, वो एक समूह संचार का एक अच्छा उदाहरण है जो हो सकता है। इस संचार में हम जो कुछ भी कहते हैं वह किसी एक या दो व्यक्ति के लिए नहीं, वो पूरे समूह के लिए होती है। दो आपस में एक दो के लिए होगी तो वो क्या हो जाए, एक के लिए होगी तो वहाँ पर अंतर्व्यक्तिक संचार हो जाएगा। इस तरीके के सवाल पूछे जा सकते हैं कूट वाले, एक व्यक्ति के लिए संचार, दो व्यक्तियों के लिए, समूह के लिए, इस प्रकार से कूट वाला। और दो के बीच में होगी तो वहाँ पर अंतर्व्यक्तिक हो जाएगा, और समूह के बीच में होगी, यहाँ पर एक दो के लिए नहीं, पूरे समूह के लिए होता है ये संचार, तो समूह संचार ये यहाँ पर इसको कहा जाता है। समूह संचार का जो उपयोग होता है, हम सोशली और नेशनली यानी समाज और देश के सामने उपस्थित जो समस्याएं हैं उनको बातचीत और बहस वगैरह करके इस तरीके से हल जो कर सकते हैं, वाद विवाद करके, ठीक है, चर्चा करके। संसद में जब विभिन्न मुद्दों पर चर्चा होती है, संसद में <coughs> अलग अलग मुद्दों पर चर्चा आप सुनते हो, देखते हो, तो संसद में जब विभिन्न मुद्दों पर चर्चा होती है तो ये भी एक समूह संचार का क्या उदाहरण है जो हो सकता है। संसद की चर्चा, देखिए एनसीईआरटी में ये बहुत गजब के लाइनें लिखी हुई और यहाँ से सवाल है जो बनेंगे आपके। संसद की चर्चा उदाहरण है, संसद की चर्चा उदाहरण है अंतर्व्यक्तिक संचार का, अंतर्व्यक्तिक संचार का, या फिर समूह संचार का, या फिर इनमें से कोई नहीं, तो वहां पर हो जाएगा समूह संचार का। बहुत अच्छा सवाल बन सकता है। संसद की चर्चा जो है वो क्या हो जाएगा, विभिन्न मुद्दों पर चर्चा होती है, वो समूह संचार का उदाहरण है। इसी तरीके से हम गांव की जो पंचायत होती है या फिर किसी समिति की जो बैठक होती है उसमें भी समूह संचार ही होता है एक तरीके से। चाहे गांव के लोग या समिति के सदस्य आपस में क्या करते हैं, चर्चा करते हैं, चर्चा करके किसी न किसी डिसीजन पर पहुंचते हैं, निर्णय पर है जो पहुंचते हैं। अब आता है साहब अगला, जनसंचार या फिर इसको मास कम्युनिकेशन भी कहा जाता है। तो जनसंचार भी शब्द देखने को मिल सकता है आपको, और जनसंचार नहीं मिले तो वहां पर आपको मिल जाएगा मास कम्युनिकेशन, ठीक है। और संचार का सबसे महत्वपूर्ण और ये आखिरी प्रकार है जो यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जनसंचार या मास कम्युनिकेशन। <coughs> इसमें क्या होता है, जब हम व्यक्तियों के समूह के साथ प्रत्यक्ष संवाद के बजाय किसी तकनीक या यांत्रिक माध्यम के जरिए समाज के विशाल वर्ग से संवाद कायम करने की कोशिश करते हैं वो तो वो जनसंचार कहलाता है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ थोड़ा सा, सीधे सीधे डायरेक्ट हो तो वो तो समूह हो जाएगा, लेकिन व्यक्तियों के समूह के साथ आप नोट कर लीजिए, व्यक्तियों के समूह के साथ, व्यक्तियों के समूह के साथ प्रत्यक्ष संवाद न होकर या प्रत्यक्ष संवाद की बजाय, प्रत्यक्ष संवाद, प्रत्यक्ष संवाद की बजाय किसी तकनीक का सहारा लिया जाता है, किसी, किसी तकनीक के माध्यम से, माध्यम से एक विशाल वर्ग को, या मतलब बहुत सारे लोगों, एक विशाल, विशाल वर्ग से संवाद जो कायम करते हैं वो जनसंचार के अंतर्गत है जो आता है। व्यक्तियों के समूह के साथ प्रत्यक्ष संवाद के बजाय आमने सामने संवाद न करके किसी को तकनीक के माध्यम से, किसी यांत्रिक माध्यम से, टेक्नोलॉजी के जरिए, जिसमें न्यूज़ चैनल वगैरह हो गया, अपने टीवी वगैरह हो गया, इस तरीके से हम तो उस, उस तकनीक के माध्यम से हम बहुत लोगों तक घर घर तक पहुंचाते हैं उस सूचना को, और लोग जो अलग अलग जगह पर अलग अलग जगह बैठकर जो उसको देखते हैं। तो व्यक्तियों के समूह के साथ प्रत्यक्ष संवाद के बजाय किसी तकनीक या यांत्रिक माध्यम से एक विशाल वर्ग से जो संवाद होता है वो जनसंचार है जो कहलाता है, उसे जनसंचार कहते हैं, या फिर मास कम्युनिकेशन है जो कहा जाता है साहब। और इसमें एक संदेश को यांत्रिक माध्यम के जरिए बहुगुणित किया जाता है, मतलब बहुत लोगों तक पहुंचा जाता है ताकि उसे अधिक से अधिक लोगों, लोगों का फायदा हो सके, अधिक, अधिक से अधिक लोगों तक वो सूचना पहुंच सके। इसके लिए हमें किसी उपकरण या माध्यम की मदद लेनी पड़ती है, जैसे कि अखबार हो गया। तो जनसंचार के साधनों की अगर बात आ जाए तो कल भी मैंने बताया था, अखबार, रेडियो, टीवी, सिनेमा, इंटरनेट और अखबार में प्रकाशित होने वाले समाचार वही होते हैं, <coughs> लेकिन वो क्या प्रेस के जरिए जाते हैं, हजारों लाखों प्रतियां उनके तक जो पहुंचती है साहब। अब हम बात करते हैं, आगे बात करते हैं जनसंचार की विशेषताओं की। विशेषताओं को लेकर सवाल पूछा जाता रहा है और आगे भी पूछा जाएगा। मैं आपको एक एक विशेषताएं बहुत अच्छे से बताता चलूँगा। आप जो विशेषता की हेडिंग है वो लिखते चलिएगा और बाकी चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन करता चलूँगा। आप नोट करना चाहें तो सुनते जाइए और धीरे धीरे लिखते जाइएगा। पहली जो विशेषता आती है जनसंचार की विशेषता में, जनसंचार में फीडबैक तुरंत प्राप्त नहीं होता है। एनसीईआरटी के अंदर आपको मिल जाएगी, लेकिन वहाँ से अभी आपको छांटना पड़ता है चीज़ों को कि कौन सी विशेषता है कौन सी नहीं है। तो आपके लिए ये सुलभ कर रहा हूँ मैं, संकलित कर रहा हूँ इस प्रकार से कि आपको डायरेक्ट इतनी माथाफोड़ी नहीं करनी पड़े, यहीं से सारी चीज़ें समझ आ जाए। पहली विशेषता क्या आती है? जनसंचार में फीडबैक तुरंत प्राप्त नहीं होता है। अब साहब कि फीडबैक तुरंत प्राप्त कैसे नहीं होगा जनसंचार में? तो वो इस प्रकार नहीं होगा। जनसंचार करते हो किसी भी यांत्रिक माध्यम से, आप किसी टेलीविज़न में, न्यूज़ रूम में कुछ भी बता रहे हो आप इंटरनेट के माध्यम से, तो जनसंचार श्रोताओं, जो पाठक होते हैं, जो दर्शक होते हैं, इसका दायरा क्या बहुत व्यापक होता है। साथ ही उनका गठन भी एक तरीके से पंचमेल होता है अलग अलग जगह। जैसे कोई टेलीविज़न पर कुछ कुछ बोल रहा है तो कोई दर्शक अमीर भी हो सकता है, कोई देखने वाला गरीब भी हो सकता है, कोई किसी शहर में बैठा कोई न्यूज़, मैं यहाँ से न्यूज़ पढ़ रहा हूँ, जैसे कि मैं यहाँ से ये पढ़ा रहा हूँ आपको, यूँ ही समझ लीजिए आप, तो कोई किसी गांव में बैठा है, कोई किसी शहर में बैठा है, कोई बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ वाला भी होगा, कोई कम फैसिलिटीज़ वाला भी होगा, तो सारे लोग हैं जो मेरी बात यहाँ से सुन रहे हैं, समझ रहे हैं और वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं। तो एक तरीके से <coughs> ये जनसंचार का माध्यम हो गया। तो फीडबैक जो तुरंत नहीं मिलेगा, क्योंकि सबकी अलग अलग प्रतिक्रिया, सबकी जब जब वीडियो देखेगा, कोई आज वीडियो देखेगा तो अपनी प्रतिक्रिया देगा, कोई दस दिन बाद देखेगा तब देगा, तो फीडबैक तुरंत है जो नहीं मिलता है। और देखने वाले महिला भी हैं यहाँ पर, पुरुष भी हैं और अलग अलग उम्र के हैं। समझ में आ गई बात? तो इसका दायरा जो है जनसंचार का, फीडबैक तुरंत नहीं मिलता एक तो, और इसका जो दायरा है वो बहुत क्या है, व्यापक है। आ गई बात समझ में? अगली विशेषता देखिए, जनसंचार जनसंचार माध्यमों के जरिए प्रकाशित या प्रसारित, जनसंचार माध्यमों के जरिए प्रकाशित या प्रसारित संदेशों की प्रकृति सार्वजनिक है जो होती है। जनसंचार या फिर जो अपने जनसंचार माध्यम के जरिए जो प्रकाशित या प्रसारित संदेशों की जो प्रकृति वो सार्वजनिक होती है। अब गुरुजी की हम समझे नहीं ये बात, सार्वजनिक कैसे होती है? तो सार्वजनिक ऐसे होती है कि जनसंचार के माध्यम से, किसी भी टेक्नोलॉजी के माध्यम से कोई बात पहुंचाते तो किसी एक आदमी को थोड़ी जाए कि या मैं ये पढ़ा रहा हूँ तो ये थोड़ी है कि जयपुर शहर वाले लोग ही देखेंगे, ये थोड़ी है कि केवल नागौर वाले देखेंगे या बूंदी वाले, दौसा वाले। तो ये इसकी सार्वजनिक प्रकृति सार्वजनिक होती है, किसी पर्टिकुलर एक जगह को इंडिकेट नहीं करती है। तो इसका अर्थ क्या हुआ, अंतर्व्यक्तिक या समूह संचार की तुलना में जनसंचार के संदेश सबके लिए होते हैं। अंतर्व्यक्ति की बात करें दो लोगों के लिए, समूह की बात करेंगे तो कुछ लोगों के ग्रुप के लिए, लेकिन यहाँ पर क्या हो गया, अंतर्व्यक्तिक या समूह संचार की तुलना में जनसंचार का जो संदेश होता है वो क्या होता है, सबके लिए होता है, यानी कि सार्वजनिक होता है साहब। आ गई बात समझ में? चलिए, यहाँ मैं किसी को पढ़ा रहा होता अपने यहाँ क्लास में तो सामने वाला सुन लेता और मैं उसे पढ़ा देता, तो ये तो हो गया एक तरीके से सार्वजनिक, सार्वजनिक नहीं हुई ये ये हमारा संवाद, ये संचार का माध्यम तो।
केवल अंतर्व्यक्तिक हो गया। और अब जो मैं पढ़ा रहा हूँ यहाँ पर अलग अलग जगह के लोग हैं जो देख रहे हैं, कोई कैसा ये, कोई कैसा है, कोई किस उम्र का है, कोई किस उम्र का है, कोई किस कंडीशन का है, कोई किस कंडीशन का है। तो ये एक तरीके से मेरा जो क्या है, जो संदेश है, इसकी प्रकृति क्या हो गई, सार्वजनिक हो गई साहब। ठीक है, अगली विशेषता देखिए। अगली विशेषता है यहाँ पर जनसंचार में संचारक और प्राप्तकर्ता के बीच कोई सीधा है जो संबंध है जो नहीं होता है, डायरेक्ट फेस टू फेस। जनसंचार में संचारक और प्राप्तकर्ता के बीच कोई सीधा संबंध है जो नहीं होता है। प्राप्तकर्ता यानी कि पाठक, श्रोता और दर्शक संचारक को उसकी सार्वजनिक भूमिका के कारण है जो पहचानते हैं। आप मुझे पर्सनली बहुत बहुत रेयर है जो मुझे पर्सनली जानते होंगे, फेस टू फेस में कहाँ का हूँ, क्या हूँ, कुछ हूँ, या फिर कोई न्यूज़ एंकर है, जैसे आज तक में अब सुधीर साहब आ गए तो पर्सनली उनको बहुत कम लोग जानते होंगे, हम और आप है जो उनको टीवी पर देखते हैं <coughs> केवल। तो यहाँ पर सुधीर साहब क्या हो गए, संचारक हो गए, और हम सब लोग क्या हो गए, प्राप्तकर्ता हो गए। अलग अलग जगहों पर उनको देखते हैं जो सुनते हैं, गरीब भी देखता है, अमीर भी देखता है, शहर से भी देखता है, गांव से भी देखता है। तो सुधीर चौधरी साहब से और हम जो प्राप्त करता है, रिसीवर जो हैं, इनका हमारा कोई सीधा संबंध है जो नहीं होता। प्राप्तकर्ता यानी कि पाठक, श्रोता, दर्शक, संचारक को उसकी केवल सार्वजनिक, और उनकी सार्वजनिक भूमिका क्या है, वो अपनी न्यूज़ है जो पढ़ते हैं, रीड करते हैं, जो जानकारी वो देना चाहते हैं, ब्लैक एंड वाइट वाइट जो शो चलता है आज तक पर, वहाँ पर वो दे देते हैं। उनकी भूमिका क्या है, सार्वजनिक है। उस सार्वजनिक भूमिका के कारण ही है जो प्राप्तकर्ता उनको पहचानता है। आ गई बात समझ में? चलिए साहब, अगली विशेषता है जनसंचार के लिए एक औपचारिक संगठन की आवश्यकता होती है। जनसंचार के लिए क्या एक औपचारिक संगठन की आवश्यकता है जो पड़ती है साहब। अब कैसे औपचारिक संगठन की आवश्यकता पड़ती है? जैसे कि मैंने बता दिया, सीधा संबंध यहाँ पर नहीं होता है। औपचारिक संगठन के बिना जनसंचार माध्यमों को चलाना क्या होता है, मुश्किल होता है। जैसे कि आज तक का जो है, आज तक टीवी चैनल है, जी वाला टीवी चैनल है, तो <coughs> इसके लिए एक व्यक्ति कुछ नहीं करता, एक पूरा संगठन होता है, उसकी आवश्यकता पड़ती है। जनसंचार को बहुत लोगों तक पहुंचाना तो उसकी व्यवस्थाएं देखने के लिए। और समाचार पत्र हो गया, किसी ने समाचार पत्र की बात करूं तो किसी न किसी संगठन की आवश्यकता पड़ेगी उसे, ग्रुप की लोगों की आवश्यकता, कोई ग्रुप बना हुआ, कोई संस्था बनी हुई होगी, उनके जरिए है जो रेडियो प्रसारण का भी किसी न किसी रेडियो संगठन के जरिए, आकाशवाणी हो गया और कुछ चीज़ें हो गई संगठन, उन संगठनों के माध्यम से है जो यहाँ पर चीज़ें जनसंचार वाली चीज़ें जो पहुँचती है। तो जनसंचार के लिए एक औपचारिक संगठन की आवश्यकता ज़रूरत है जो पड़ती है, ये भी एक विशेषता है जनसंचार की। अगली विशेषता देखिए, और बहुत महत्वपूर्ण विशेषता है, जनसंचार माध्यमों में बहुत सारे द्वारपाल होते हैं या फिर गेट कीपर काम करते हैं। अब साहब आप बोलोगे सर जनसंचार माध्यम में बहुत सारे द्वारपाल होते हैं, द्वारपाल तो हमने राजा महाराजाओं के समय सुना था नाम, या गेट कीपर।
तो द्वारपाल या गेटकीपर इस शब्द को ध्यान में रखिएगा, आगे मैं समझाता हूँ। द्वारपाल या गेटकीपर वो व्यक्ति होता है या वो व्यक्तियों का समूह होता है जो जनसंचार माध्यमों से प्रकाशित या प्रसारित होने वाली सामग्री को नियंत्रित और निर्धारित जो करता है। संपादक वगैरह। द्वारपाल से हम यहाँ पर द्वारपाल या गेटकीपर से हम अर्थ लगा सकते हैं, संपादक, उप संपादक वगैरह हो जाएंगे। अखबार के एडिटर हो गए, न्यूज़ के एडिटर वगैरह हो गए, वो सारे लोग ही, अखबार का कोई संपादक है तो वो ही तय करता है क्या चीज़ है जो कौन सी खबर छापनी है, कौन सी नहीं छापनी है, किसमें क्या है, कहाँ की क्या न्यूज़ लेनी है। या टीवी का जो एडिटर होता है वो ही तय करता है कि आज कौन सी न्यूज़ खबर है जो चलानी है, कौन सी नहीं चलानी। तो वो क्या हो गया, एक तरीके से द्वारपाल हो <coughs> हो गया। जो जनसंचार का माध्यम है उसका एक तरीके से क्या हो गया, द्वारपाल हो गया। उसी को पता है कि कौन अंदर आएगा, कौन बाहर जाएगा, कौन सी खबर चलेगी, कौन सी नहीं चलेगी। आगे बात समझ में। तो ये काम करता है अपने जनसंचार माध्यमों के जरिए प्रकाशित या जो प्रकाशित होने वाली सामग्री को नियंत्रित और निर्धारित है जो करता है साहब। यानी कि किसी जनसंचार के माध्यम, जो जनसंचार का माध्यम उसमें काम करने वाले जो लोग हैं या उन लोगों को हम द्वारपाल कर सकते हैं, वो द्वारपाल ही तय करते हैं, संपादक उप संपादक ही तय करते हैं कि समाचार पत्र में क्या छपेगा, कितना छपेगा और किस तरीके से छपेगा। इसी तरह टीवी रेडियो का भी मैंने आपको बता दिया कि कौन सा क्या है जो प्रसारण होगा। तो या यूँ कहें, यहाँ पर मैं लिखूँ कि जनसंचार माध्यमों में द्वारपाल की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है। जो जनसंचार के माध्यम है इनके अंदर जो द्वारपाल है, गेटकीपर या संपादक, एडिटर वगैरह, उप संपादक वगैरह, उनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। और यह उनकी ही जिम्मेदारी होती है कि वे सार्वजनिक हित की, पत्रकारिता के जो सिद्धांत है उनकी, मूल्य जो है समाज के, और जो आचार संहिता है जो उसके अनुसार सामग्री को क्या करे, एडिट करे, संपादित करे और उसके बाद ही उनका प्रकाशन और प्रसारण है जो करे। प्रसार प्रसारण और प्रकाशन के है जो बाद में है जो वो इजाज़त दे। तो ये हो गया अपना क्या, जनसंचार की विशेषताएं। क्या हो गई जनसंचार की <coughs> विशेषताएं। और संचार के हम कार्यों की बात करें, केवल संचार की, तो नियंत्रण हो जाता है, इसमें सूचना हो जाती है, अभिव्यक्ति हो जाती है, सामाजिक संपर्क हो जाता है। अब हम बात करते हैं जनसंचार के कार्यों की। ये जनसंचार की विशेषताएं हो गई। अब हम बात करते हैं जनसंचार के कार्यों की। तो जनसंचार के अगर कार्यों में हम देखें तो यहाँ पर देखिए आप, जनसंचार के कार्यों में हम बात करें, यहाँ पर डायरेक्ट है जो ये जनसंचार के कार्य में पुस्तक से बता रहा हूँ आपको, क्योंकि सारे महत्वपूर्ण और डायरेक्ट सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। जनसंचार का जो पहला काम है वो हो जाएगा सूचना देना। क्या हो जाएगा? सूचना देना। तो जनसंचार माध्यमों का प्रमुख कार्य क्या होता है? सूचना देना है।
परीक्षा में सवाल आ गया, निम्न में से जनसंचार का कार्य नहीं है, तो तीन इनमें से दे दिया, एक कोई दूसरा दे दिया, तो आपको ध्यान में रखना है जनसंचार के कार्यों को। तो पहला काम क्या हो जाएगा जनसंचार का? सूचना देना होता है, प्रमुख काम, और हमें उन्हीं के जरिए दुनिया भर से जो सूचनाएं प्राप्त होती है और हमारी ज़रूरतों का बड़ा हिस्सा जनसंचार माध्यमों के जरिए ये जो पूरा होता है। किसी का विज्ञापन, कौन सी चीज़ ठीक है कि नहीं है, कहाँ कौन सी जगह क्या कुछ चल रहा है, घटनाक्रम, वो सारे। दूसरा जो काम होता है जनसंचार का वो होता है शिक्षित करना। दूसरा काम क्या होता है? शिक्षित करना। तो जनसंचार माध्यम सूचनाओं के जरिए हमें क्या बनाते हैं? जागरूक जागरूक बनाते हैं। तो शिक्षित करना या जागरूक करना, ये किसका काम होता है? जनसंचार का कार्य है जो होता है। बात करें लोकतंत्र में जनसंचार माध्यमों की एक महत्वपूर्ण भूमिका जनता को शिक्षित करने की है। यहाँ शिक्षित करने से आज से उन्हें देश दुनिया के हाल से जो परिचित कराने और उन, उसके प्रति सजग बनाने से है। ठीक है, अगला जनसंचार का ये भी तो कार्य है, मनोरंजन करना भी तो है। इससे क्या करते हैं? <coughs> सिनेमा, टीवी, रेडियो, संगीत, टेप, वीडियो, किताबों, इनके जरिए क्या हो जाता है? मनोरंजन है जो हो जाता है। एजेंडा तय करना जनसंचार का एक ये भी कार्य एजेंडा तय करना। तो जनसंचार माध्यम सूचनाओं और विचारों के जरिए किसी देश और समाज का एजेंडा भी है जो तय करता है। जब समाचार पत्र और समाचार चैनल किसी खास घटना या मुद्दे को प्रमुखता से उठाते हैं, कहीं ना कहीं करप्शन चल रहा हो, कहीं कोई सड़क की व्यवस्था ठीक नहीं हो, कहीं कोई स्कूल में गड़बड़ी हो गई हो, वह व्यवस्था ठीक नहीं हो, तो बार बार विशेष तौर से उसी उस खास घटना को या मुद्दे को प्रमुखता से उठाते हैं, तो वो क्या एक तरीके से क्या हो जाएगा, एजेंडा तय करना हो जाएगा। या फिर उन्हें व्यापक कवरेज देते हैं बहुत दिनों तक, तो वे घटनाएं या मुद्दे आम लोगों में चर्चा के विषय जो बन जाते हैं, सबको खबर हो जाती है, पता लग जाता है कि ये चल रहा है। तो किसी घटना या मुद्दे को चर्चा का विषय बनाकर जनसंचार माध्यम सरकार और समाज को उस तक उस पर अनुकूल प्रतिक्रिया करने के लिए बाध्य है जो कर देते हैं। तो ये एजेंडा तय करना हो गया। अगला जो काम है वो निगरानी करना है। अगला कार्य क्या है? निगरानी करना। जनसंचार के कार्यों में अगला क्या हो जाएगा? निगरानी करना। यानी किसी लोकतांत्रिक समाज में जनसंचार माध्यमों का एक और प्रमुख कार्य हो जाता है सरकार और संस्थाओं के कामकाज पर क्या है, निगरानी रखना। अगर सरकार कोई गलत कदम उठाती है या किसी संगठन या संस्था में कोई अनियमितता बरती जा रही है तो उसे लोगों के सामने लाने की जिम्मेदारी किसकी है? जनसंचार माध्यमों की है। किसी स्कूल में अनियमितता है, कहीं किसी विशेष डिपार्टमेंट में करप्शन चल रहा है, तो ये जनसंचार के माध्यम है, इन्हीं के जरिए जो लोगों तक पहुंचती है बात और वो निगरानी रखते हैं, तो उनके भय से भी वो कंट्रोल में रहते हैं, किसी को पता नहीं चल जाए, फर्जीवाड़ा नहीं हो जाए। अगला और आखिरी काम है जनसंचार का, वो है विचार विमर्श के मंच। जनसंचार विचार विमर्श के मंच। तो जो जनसंचार माध्यम है इनका काम एक ये भी है कि लोकतंत्र में विभिन्न विचारों का अभिव्यक्ति का मंच जो उपलब्ध करवाते हैं। कोई किसी क्षेत्र में विशेष योग्यता रखता है, कोई किसी क्षेत्र में रखता है, तो उनको मंच देने का, विचार विमर्श का डिबेट होते हैं टीवी पर, वो भी वो उपलब्ध कराते हैं और इसके जरिए विभिन्न विचार लोगों के सामने पहुंचते हैं। जैसे किसी समाचार पत्र के संपादकीय पृष्ठ पर किसी घटना या मुद्दे पर विभिन्न विचार रखने के वाले लेखक अपनी राय व्यक्त करते हैं। इसी तरह संपादक के नाम चिट्ठी स्तंभ में आम लोगों को अपनी राय व्यक्त करने का मौका मिलता है और इस तरीके से जनसंचार माध्यम विचार विमर्श के मंच के रूप में भी जो काम है जो करते हैं। तो ये थी आज की दूसरी कक्षा। ये कार्य जो थे जनसंचार के सीधे सीधे सारे के सारे इंपॉर्टेंट थे, तो इनको मैंने अलग से नोट्स बनाए नहीं, डायरेक्ट किताब से आपको बता दिया। बाकी और पुस्तकों के सहारे और एनसीईआरटी वाली पुस्तक के सहारे आपको जो इम्पोर्टेंट परीक्षा में आ सकते हैं वही नोट्स बना के आपको मैं प्रोवाइड करवा रहा हूँ। वीडियो किस प्रकार का क्या लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताना है। अच्छा लगा है तो फिर लाइक भी करना है, सभी दोस्तों को शेयर करके उनको जोड़ना भी, बताना भी। यहाँ पर ग्रेड फर्स्ट और सेकंड की निःशुल्क रूप से क्लासेस चल रही है। पहली बार देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लो ताकि हर वीडियो की सूचना मिलती रहे। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Kavi_Aadi_Ganesh हिंदी नाम से टेलीग्राम चैनल है जिस पर 7300 के तकरीबन लोग जुड़े हुए हैं। ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर भी सूचना सवाल डालता रहता हूँ मैं। और पढ़ाई को लेकर अगर आप डिमोटिव रहते हैं तो मेरा दूसरा यूट्यूब चैनल है आदि की आवाज़ नाम से, जिस पर मैं पढ़ाई से संबंधित मोटिवेशनल वीडियो डालता हूँ, तो वहाँ पर जाकर वीडियोस देखिए, यकीनन आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।